अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लिजी और साथ में घंटी तो दबाना बिल्कुल भी नहीं बुलना हेलो बरिवन, वेल्कम दो टेक्नोरगेश और आज की टेक्निक शुरू करते एक नए सवाल से कल आप लोग को जो मैंने सवाल पूचा था काफी सारे लोगों ने जो इतना प्यार और सपोर्ट दिया है तो बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का क्या आप लोगों ने जियो फोन के लिए रिजिस्टेट किया है चाहे वो जियो की वेबसाइट से हो माई जियो से हो या लोकल स्टोर कहीं से भी आपने जागी कुछ जानकरी लिए या रिजिस्टेट किया है ऐफिशली आप मुझे आज इस वीडियो में कमेंट करके वाइसे इंडियन कमपनी जो प्रिविस ली तो और इसना स्मार्टफोन लाउंच किया इती जो अगर आपकी स्पेसिकेशन सुनेंगे तो आप खूद यहां पर बतारतों क्यों एक स्वाटफोन एमेज़ु के अपर 7000 रुपीज में लाउंच रोना है जहां पे आप लोग आपको microSD card का slot मिलता है यानि कि 2 sim भी लगा सकते है साथ में आपको एक microSD card का slot भी यहाँ लगा सकते है साथ में आपको यहाँ पर N.7 out of the box मिलता है आपको 13MP का autofocus का rear facing camera मिलता है आपको उसमें LED flash मिलती है और साथ में आपको 13MP का selfie मिलता है उसके अंदर भी आपको LED flash मिलती है आपको 3000 image के screen जो बैटरी मिलती है fingerprint scanner बगर मिलता है और metal unibody design मिलती है Mediatek का MT6737 का आपको उसके जो प्रोसेसर मिलता है जो 7000 रुपीस में आपको यहाँ पे थोड़ी सी कुर्बानी जो वो देनी पड़ेगी अब यहाँ पे आप लोगों पता है कि 7000 रुपीस में कोई भी Indian company हमें ऐसे specifications नहीं देती है यहाँ तक कि 7000 रुपीस में कोई Chinese company बेसी नहीं जो हमें specifications नहीं देती है अपार्ट फर्म Redmi के 4K screen हमें जो Snapdragon 435 मिल रहा है हम सभी लोगों को पता है लेकिन आपको अगर remaining features की बात करो तो यह smartphone मुझे बहुत ही पसना आया है और battery से लेके, RAM storage से लेके, camera से लेके, display से लेके काफी अच्छा phone है अगर आप कुछ थोटे बोटे gaming बगरा करते हैं और आपको decent से smartphone चीए budget के अंदर आप यह वाला smartphone जाके purchase कर सकते हैं क्योंकि यह एक Indian company और इस बार कुछ नई Indian company ने हमारे हाथ में कुछ अच्छी चीजी यहां पर दी है तो जियो की तरफ से खबर आ रही है और हम सभी लोग को बता है कि जियो का यह feature phone इसके अंदर में Kai OS मिलेगा जो कि Firefox based OS है पहले यहां पर जब यह phone launched हुआ था जहां पर उनकी कुछ presentation हुए थी वहां पर Facebook हमें इसमें pre-install डिखाई दे रहा था आप यहां पर बता देरे कि जियो यहां पर WhatsApp से बात कर रहा है और बता देरे कि WhatsApp हमें जियो के इस feature phone में pre-install जो मिल सकता है हाला कि WhatsApp का support Kai OS के नरह में कहीं पहले भी देखने को नहीं मिला था क्योंकि बहुत ही मुश्किल था WhatsApp के लिए अब यहां पर बता देरे कि हो सकता है जियो के इस feature phone में हमें WhatsApp का support भी जो देखने को मिल सकता है लेकिन Facebook तो हमें इसमें already देखने को मिलेगा है अब देखने के जियो यहां पर कितनी महनत करता है कि WhatsApp उतना ही important जितना Facebook है और अगर इस feature phone में WhatsApp मिलता है तो मेरे साब से majority of the logo की problem यहां पर solve हो जाएगी साथ में हम सभी लोगों को पता है कि हर महिने try की report आती है जो की speed test होता है और हम सभी लोगों को पता है कि जियो अभी तक का 6 महिने से लगातार जो वो download speed या upload speed में सबसे top पे चल रहा है यहां पर बता जारे कि इस महिने यानि कि previous महिने जुलाई की बात हो रही तो अब बता जारे कि जियो की speed यहां पर गिर रही है लेकिन जब जियो की top speed बता जारे कि 19 अब देख लेते कि लगातर जियो ही सबसे उपर आ रहा है अब जियो की यह speed कितने ज्यादा time तक कायम रहती है यह तो आने वाला वक्ती बताएगा इंफिनिक्स मोबाइल के बारे में आप लोग ने सुना होगा इंफिनिक्स ने अपने note 4 और hot 4 pro करके कुछ smartphones इंडिया में लांच किये थे मैं note 4 से काफी सहमत हूं उसकी pricing और स्पैसिविकेशन मुझे काफी पसंद आई है इंडिया में इंडिया में इंडिया में लांच किया है जहां पर इस फोन के आपको 5 इंच की अब आपको यही कहता हूं इसमें कोई भी कॉंपिनेशन इसा नहीं जहां पर आपको कुछ अच्छा मिल रही है कुछ अच्छी जो नहीं है जो अच्छी है जो हम इस फोन को परचेस करें यहां पर सब कुछ आपको डाउन मिल रहा है कुछ अच्छा नहीं मिल रहा है और प्राइसिंग आप देखें तो 7777 तो कूल पेड मुझे पता नहीं क्यों ऐसा कर रही है एक जमाने में कूल पेड की फोन सबसे अच्छा तो वह कूल पेड नोट 3 और नोट 3 लाइट है जो आज भी में यूस कर रहा है और आज भी अच्छा चल रहा है गेमिंग वगर भी सबच्छी होड़ी लेकिन कूल पेड को मुझे पता नहीं क्या हो गया है अब 20 ऑगस्ट को बता है कि कूल पेड हमने एक फ्लैक्शिप स्मार्टफोन भी लांच कर रह साथ में Nokia 8 की हमें यहाँ पे कुछ camera samples मिले camera samples जाने की camera की interface की sample मिले जिसी कि आप यह images देख सकते है कुछ Chinese वगरा में यहाँ पे दिखाया जारा हो सकता है कि यह smartphone जो शायद से पहले चाइना में launch हो सकता है यह कुछ इस तरीक है इंटरफिस हमें Nokia 8 के smartphone की यहाँ पे दिखा पिंट scanner है तो हो सकता है यह एकड़म से budget category का smartphone हो का जो 4G वोल्टी तो लेके आएगा screen size भी 4.5 इंच क्या सपस होगी लेकिन इसके अदर में fingerpin scanner नहीं मिलेगा 4,500 तक ठीक है अब उसके उपर जाएगा तो हम सभी लोगों पता है कि बहुत सारे alternatives market में यहाँ पर पड़े है अगर आपको 1 plus 5 purchase करना है सबसे पहले तो वह बड़ी बात है अगर आपको पसंद है purchase करना वेट कर रहे थे अब यहाँ पे आपको slate gray और black के अलावा भी आपको mint gold मिलेगा जो August 7 को आप exclusively जाके Amazon से जो वह purchase कर सकते है वीवो की तरफ से खबर आ रहे है और बताएदर है कि वीवो का एक unknown smartphone यहाँ पे benchmarking पे लीट हो किया है जापे हमें snapdragon का 660 का processor मिल रहा है और 4GB की RAM और 7.1.1 out of the box मिल रहा है हम सभी रहों को आप लोग को बता देता हो कि पहला ही ऐसा OPPO का smartphone अभी भी फिलाल के लिए एक ही Selfie Centric smartphone बन सकता है प्राइजिंग क्या होगी यह तो जब आएगा तो ही बता दो क्योंकि इन लोगों के लिए snapdragon 660 बहुत बड़ी बात होती है क्योंकि MT6753 जब 20,000 रुपीस में जा रहा है तो snapdragon 660 मुझे नहीं पता कि कि कितनी प्राइज में आप जो बिखेगा फाइनल आप लोगों बता रहे थे एक नया मालवर यहां पर जो आ चुका है अभी बहुत सारे रेंसम वेर्स वागेरा वगेरा आयते हैं अब एंडूइड के बता देरें के अगर आपके मुबाइल के अप्लिकेशन से अगर आपके मुबाइल में यह वाइरस आ जाता है तो हो सकता है कि आपकी सारी बैंकिंग के डीटिल्स वगएर इसके पास न्यानी की पासवर्ड आइडी वगए इसको जो मिल जाये 23 कंट्री फिलाल के लिए इससे एफेक्ट ह हो चुकी है और इंडिया का यहां पर फिलाल के लिए ज्यादा कुछ अभी सामने नहीं ज्यादा तर ये रोप और रश्या वगरा में एफेक्ट हुआ है यह क्या करता है कि फ्लेश प्लेश प्लेयर के जरी आपके मुबाइल में आ आ जाता है और फिर आप इसको अनिस्ट के लिए डेली टेक्निस आता हूंगा आप लोगों को ऐसे ही अप्डेट करता हूंगा मिलता आप से एक लिए में एक नहीं वीड़ो के साथ तिल देने वे ग्रेट डे एंड ऑलवेस कीप स्मालिंग